जी।
पहले आदमी आत्मा से परमात्मा को ढूँढने का प्रयास कर रहा था, अब आदमी चिप लगा के ढूँढने का प्रयास कर रहा है। जब चंद्रमा आकाश में लुप्त हो जाएगा तो स्त्रियों के पीरियड्स होना खत्म हो जाएँगे। भारतीय ज्योतिष इतना महान ज्योतिष है, हमने इसको दो कौड़ी का बना दिया।
क्या ज्योतिष को भी वैज्ञानिक प्रमाणित करता है या सिर्फ ज्योतिष को हम एक देवी विद्या ही मानकर चले?
उज्जैन सेंटर हुआ करता था, तो उज्जैन सेंटर को वो ग्रीनविच मीन टाइम लंदन में ले गए।
जी।
स्त्री का किसी व्यक्ति के प्रति हेट करना या उसे प्रेम करना एक लंबा प्रोसेस है। इस दुनिया में क्या होने वाला है, क्या हुआ है, क्या होगा, इसकी अगर उसे खबर नहीं है तो वो अधूरा ज्योतिषी है।
नमस्कार, मैं कविता चैतन्या एबीसी पॉडकास्ट में आप सबका स्वागत करती हूँ। आजकल हम देखते हैं कि जगह-जगह ज्योतिष की चर्चाएँ हो रही हैं और वीडियो में, यूट्यूब में तो वीडियोस की भरमार है, जहाँ पर कुछ भी योगों की बात हो जाती है या फिर उपाय तो ऐसे परोसे जा रहे हैं कि लगता है कि जैसे ये उपाय किया और चमत्कार हो जाएगा और हमारे कष्ट दूर हो जाएंगे। इसी तरह जब बात करते हैं ज्योतिष पढ़ाने की, तो उसमें क्या होता है कि खगोल शास्त्र की जो बात करते तो हैं, खाली वो बात खाली बुकिश होती है, खाली उस थ्योरी में होती है, उसको ज्योतिष में कैसे लिया जा रहा है ना तो टीचर्स बता रहे हैं और ना ही जो सीखने वाले हैं वो उस पर ध्यान देते हैं। उनका तो बस यही होता है कि बस कुंडली देखनी आ जाए, कुंडली बता दी, पैसे ले लिए और अपना दुकान चल पड़े। तो पहले ज्योतिष के मर्म को समझना बहुत ज़रूरी है कि एक्चुअली खगोल शास्त्र जो गणनाएं हैं ज्योतिष की वो कैसे हुई। तो इन सब चीज़ों को स्पष्ट करने के लिए, भ्रांतियाँ दूर करने के लिए हमने Dr. Ajai Bhambi को अपने यहाँ एबीसी पॉडकास्ट में आमंत्रित किया है और उन्होंने सहज स्वीकार भी किया आमंत्रण। तो अजय भांबी जी यहाँ हैं। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है और आपने यहाँ आने के लिए जो हमें समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार है।
नमस्ते, धन्यवाद।
वर्तमान में जो साइंटिस्ट हैं नई नई रिसर्च कर रहे हैं और नए नए परिणाम सामने आ रहे हैं, परंतु देखा जाए तो जो हमारे ऋषि मुनि थे, वराहमिहिर थे, आर्यभट्ट थे, उन्होंने तो बिना यंत्रों के ही आकाशीय गणनाएं कर ली थी। तो उन गणनाओं में और अब जो साइंटिस्ट गणनाएं कर रहे हैं इनमें क्या फ़र्क है? और साथ में जो भारतीय ज्योतिष है और पाश्चात्य ज्योतिष है, भारतीय ज्योतिष तो उसको चंद्रमा को केंद्र मान के किया जाता है, पृथ्वी को केंद्र मान के किया जाता है, और पाश्चात्य ज्योतिष सूर्य को केंद्र मान के किया जाता है। तो क्या भिन्नता है इन गणनाओं में?
देखिए, मैं सबसे पहले बताता हूँ आपको कि अभी आज के वैज्ञानिक क्या कर रहे हैं।
जी।
आज की ही रिपोर्ट है कि लॉकडाउन के समय में जो चंद्रमा है, क्योंकि पृथ्वी पे एक्टिविटीज़ नहीं थी, ना कहीं प्लेन चल रहा था, ना कहीं मोटर गाड़ी चल रही थी, ना कहीं ट्रेन चल रही थी और सारी फैक्ट्रीज बंद थी, तो बिल्कुल शांति का वातावरण था दो साल तक।
जी। जी हाँ।
तो उन दिनों में क्या हुआ, उन दिनों में मून का जो रेडिएशन है वो आठ से दस डिग्री कम हो गया।
जी।
उसको केल्विन की केल्विन में नापते हैं। और ये जो रिसर्च है भारतीय लोगों ने की है, हमारा ज्योतिषी लोग तो ध्यान नहीं देते। तो उससे चंद्रमा ज़्यादा सीरीन हुआ, ज़्यादा शांत हुआ। अगर आप देखें, आज से सौ साल पहले की बात करें, जब बिजली नहीं थी और डीजल इंजन नहीं था और इंजन ही नहीं था, फैक्ट्रियाँ नहीं थी, उस समय की जो रातें हैं बड़ी शांत होती थीं।
जी हाँ।
सारा जो सूर्य जो है उससे हमारा दिन चलता था और जैसे ही शाम होती थी आदमी की ज़िंदगी मोर और लेस ठप होना शुरू हो जाती थी और छः सात बजे आदमी भोजन कर लेता था।
बिल्कुल। जी हाँ।
भोजन करता था तो उसको ठीक से पचता भी था, उसको ये भी मालूम था क्या खाना है क्या नहीं खाना है। तो वो चंद्रमा की लाइट में जो उसको सेरेनिटी है, जो शांति है, जो प्रेरणा है, जो एक अलग एनवायरनमेंट है, वो उसे मिलता था।
जी, जी।
तो उसको सूर्य की एनर्जी मिलती थी और उसको चंद्रमा की एनर्जी मिलती थी। तो अभी लॉकडाउन में लोगों ने रिसर्च किया कि वो
हाँ सर, ये युग तो वो हमने नहीं देखा, पर हाँ लॉकडाउन के टाइम में हमने कुछ इसके कुछ तो मतलब महसूस किया कि कितनी शांति हो गई थी, जैसे प्र- प्रकृति अपने आप को हील कर रही है।
एग्जैक्टली, तो प्रकृति हील कर रही है, तो वैज्ञानिक आज भी कर रहे हैं। तो ये तो आज के वैज्ञानिक हैं, लेकिन जब वहाँ के जो वैज्ञानिक थे, वैज्ञानिक वहाँ बहुत बहुत सारे वैज्ञानिक थे।
जी।
जब हम बात करें अगर त्रेता युग की बात करें, जब रावण सीता को लंका ले गया था, तो उस समय उसकी खोज हो रही थी।
जी। जी, जी।
तो खोज करने के लिए लक्ष्मण और हनुमान इनके ऊपर ड्यूटी थी। तो लक्ष्मण जो थे उनको आकाश की बड़ी जानकारी थी।
हम्म। जी, अच्छा।
तो रा, रात में आकाश में वो देखते, क्योंकि क्योंकि सारा काम तो यहाँ यहीं हुआ था, क्या नाम है, मध्य प्रदेश में जो एक चित्रकूट का घाट है, वहीं पर वहीं से सीता का हरण हुआ था।
हम्म, जी, जी, जी।
तो वहाँ से सीता कहाँ गई है किसी को मालूम नहीं था, दिशाओं का ज्ञान नहीं था। तो दिशाओं का ज्ञान नहीं था तो वाल्मीकि रामायण में जब हम पढ़ते हैं तो ऐसे कई मौके हैं, तो कहते हैं कि एक जो अभिजीत सितारा है वो नॉर्थ में दिख रहा है, जिसको हम नॉर्थ पोल बोलते हैं।
हम्म, हम्म। हाँ जी।
इसका मतलब है ये नॉर्थ की तरफ तो नहीं हो सकता, तो ईस्ट की तरफ नहीं हो सकता, नॉर्थ की तरफ नहीं हो सकता, दो दिशाएं गायब कर दी।
जी हाँ।
अब जो खोज हो सकती है वो हमको साउथ की तरफ जाना चाहिए, तो यहाँ से फिर वो साउथ की तरफ जाते हैं।
हम्म।
ऐसे और भी कई मौके हैं जहाँ पर लक्ष्मण इसका जिक्र करते हैं, और ऐसे ही जिक्र हमको इसमें महाभारत के समय में मिलता है।
हम्म।
तो महाभारत का युद्ध होने को है तो व्यास ऋषि युद्ध से एक दो दिन पहले आकाश में किसी सितारे को देखते हैं, एक कोई नया सितारा है जो उससे पहले नहीं था।
जी।
तो वो उनको मालूम पड़ता है कि ये जो नया सितारा है ये कुछ गड़बड़ होने वाला है। तो वो जाके धृतराष्ट्र से जाके बोलते हैं कि देखो ये जो होने वाला है इसके बाद तुमको रोना पड़ेगा अपनी संतानों पर, तुम्हारे लिए तुम्हारे ऊपर रोने वाला कोई नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो एंगल है, ये जो नया सितारा दिख रहा है ये ठीक नहीं है, इसके परिणाम बहुत गलत होने वाले हैं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो ये मैं आपसे पाँच छः हज़ार साल पहले की बात कर रहा हूँ, और जब मैं आपसे रामायण की बात कर रहा हूँ तो कम से कम आपसे आठ नौ हज़ार साल की पहले की बात कर रहा हूँ।
हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो वहाँ पर वो जो लोग थे वो इतने जानकार थे, तो वो तो धृतराष्ट्र तो मानते नहीं।
जी।
तो उसके बाद वो जो मालूम पड़ा, वो जो पूरा जिस जिस सितारे की बात कर रहे थे वो एंड्रोमीडा के नाम से गैलेक्सी है, वो गैलेक्सी उस समय प्रकट हुई थी।
अच्छा।
तो इतना अध्ययन हमारे यहाँ पर लोग कर रहे थे।
हम्म, हम्म, हम्म। सर आपने बताया कि उस समय की बात बताई कि अ, जो लक्ष्मण जी थे उन्होंने वो अ, अभिजीत तारा देखा वहाँ पर, परंतु अब तो इतनी फैसिलिटीज़ हैं हमारे पास, इतने यंत्र हैं, सब कुछ है, पर आजकल के ज्योतिषी इसकी बात ही नहीं करते हैं कि अभिजीत तारा है, बस एक कुंडली तक सीमित हो गया उनका फोकस, बस कुंडली देखो उपाय बताओ, सबकी बात तो नहीं पर अधिकतर ऐसा ही हो रहा है यहाँ पर।
बड़े दुर्भाग्य की बात है कि जहाँ भी ज्योतिष पढ़ाया जाता है वहाँ पर एस्ट्रोनॉमी का कोई विषय नहीं है।
जी हाँ। एस्ट्रोनॉमी सर है अगर विषय जो एक थोड़ा सा रखा हुआ है सिर्फ एक जानकारी के लिए, उसका ज्योतिष से क्या संबंध है, कैसे ज्योतिष उसके लिए मतलब काम करता है उसके ऊपर, उसका कहीं जिक्र नहीं है।
तो ये जब भी जब भी कोई सितारा, जैसे अभी चंद्रमा के ऊपर जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कि इस, इस तरह का लॉकडाउन में असर हुआ, तो वहाँ पर ये देखा जाता था वराहमिहिर के टाइम में कि जिसको हम धूमकेतु बोलते हैं कि ये धूमकेतु आने वाला है, अगर ये आएगा तो क्या होगा।
जी। जी हाँ।
और जब हम महाभारत युद्ध की बात करते हैं तो वहाँ पर रोहिणी का भेदन होता है, रोहिणी का भेदन होता है तो रोहिणी का भेदन में वहाँ पर राहु से जो रोहिणी का भेदन होता है तो युद्ध की शुरुआत होती है।
ये रोहिणी नक्षत्र की बात कर रहे हैं आप?
जी, रोहिणी नक्षत्र की बात कर रहा हूँ। तो रोहिणी नक्षत्र का जो भेदन होता है तो वो बोलते हैं, उस सहदेव ज्योतिष जानते थे उसमें, तो बोलते हैं कि ये जो समय है ये बहुत गलत समय है और इस समय होने वाला है।
अच्छा, जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
तो लोग आकाश को देखते थे, आकाश को समझते थे। और अगर हम ऋग्वेद पढ़ें तो ऋग्वेद में हमको पूरी ऋचाएँ मिलती हैं और उसमें पूरा हमको आकाश में कब कब क्या हुआ, कौन कौन सा ग्रह कहाँ कहाँ आता है।
जी। जी हाँ।
और आपको मालूम है कि अभी तो हम समझते हैं कि नॉर्थ पोल होता है, लेकिन साउथ पोल भी होता है।
हाँ जी। साउथ पोल भी होता है।
तो दोनों दोनों पोल कब कब दिखते हैं, इसके दिखने का क्या मतलब होता है, उसके दिखने का क्या मतलब होता है।
जी। हम्म हम्म। जी हाँ।
मैं अभी कहीं पढ़ पढ़ रहा था कि ये जो नॉर्थ पोल है, पृथ्वी पे नॉर्थ पोल है, वहाँ पर घड़ी का मतलब नहीं है कोई, क्योंकि वहाँ पर साल में एक दिन सूर्य निकलता है।
जी हाँ, जी जी। हम्म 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 हम्म।
एक कोई मेरा क्लाइंट था, बहुत पहले की बात है, तो वो मेरे को बताता था कि जी हम बिल्कुल नीचे बेसमेंट में रहते हैं और बेसमेंट में कभी कभी छः महीने के बाद जब लाइट आना शुरू होती है तो एक रे आती है सूर्य की, एक किरण आती है, तो उस किरण को देखकर मैं उतना उत्साहित हो जाता हूँ कि मेरे को अलग मालूम पड़ता है।
जी हाँ। हम्म। जी जी जी।
तो वहाँ पर घड़ी का काम नहीं है।
जी।
तो हमने इतना अध्ययन किया, इतना अध्ययन समझा लोगों ने, लेकिन अब बड़े दुर्भाग्य की बात है, हम आकाश को तो हम जानते ही नहीं, हम नक्षत्रों को हम जानते नहीं, नक्षत्रों को जानते नहीं, ना ही हमें कोई लेना देना।
हम्म हम्म। जानते ही नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ठीक बात है।
हाँ, हम ऐसा बोल सकते हैं कि शनि उसके नक्षत्र में घुस गया, चला गया, अब वो क्या कर देगा, इससे छप्पर फट जाएगा या आपका बुरा हाल हो जाएगा, लेकिन क्या होगा ये तो बताओ।
हम्म हम्म। हाँ बस यही यही। हाँ। जी जी, क्या होगा। सिर्फ वही बात है, आजकल जो मैंने कई सिलेबस देखे हैं जहाँ ज्योतिष पढ़ाया जा रहा है, लिमिटेड वाइज बात फिर वहीं घूम कर सिर्फ फलित पर ही आ जाती है। इसका जो उद्गम है क्या है वहाँ किसी का जिक्र नहीं है। हाँ, मैंने आगरा में जब ज्योतिष में एमए किया था तो एक सूर्य सिद्धांत हमें सब्जेक्ट पढ़ाया गया था और पढ़ने में बहुत इंटरेस्टेड भी था, पर फिर वो वहाँ पर ख़त्म हो गया, एमए कोर्स ही ख़त्म हो गया। उसके बाद मैंने सूर्य सिद्धांत पढ़ा, मैं भी भूल गई सब कुछ, क्योंकि उसका यूज़ ही नहीं हुआ बाद में कभी। बात फिर से वहीं पर आ गई सिर्फ कि फलित पर।
सूर्य सिद्धांत की आप जब बात करती हैं तो सूर्य सिद्धांत में पूरा सब युगों की युगों का युगों का लेना देना है उसमें, और उसमें वहाँ पर जो ब्रह्म भट्ट थे और आर्यभट्ट थे, तो उन्होंने बहुत पहले ये जान लिया था कि जो सूर्य जो है वो स्थिर है और पृथ्वी घूमती है।
उसमें मनवंतर और अ, सब बताया गया था, सारे युगों का। जी। जी।
क्योंकि हम गुलाम रहे अंग्रेज़ों से, और अंग्रेज़ बहुत शातिर कौम है, वो नहीं चाहती थी कि हम लोग अब इंटेलिजेंस कौम मानी जाए, क्योंकि वो हमको मदारी के हिसाब से गिनते थे।
हम्म। बिल्कुल।
तो उन्होंने हमको उस तरह का वैल्यूएशन नहीं दिया।
हम्म।
तो उन लोगों ने जो हमारा ग्रीनविच मीन टाइम जिसको हम गणना करते हैं, ये गणना हमारी यहाँ से काल भैरव से होती थी, यानी उज्जैन से होती थी।
उज्जैन से।
उज्जैन सेंटर हुआ करता था, तो उज्जैन सेंटर को वो ग्रीनविच मीन टाइम लंदन में ले गए।
जी।
तो ये सारी बातें हुई।
हम्म हम्म।
इसकी वो उन्होंने सब किया। हमने उसके बाद क्या किया?
जी।
सत्तर अस्सी साल के बाद आज़ाद होने के बाद हमने कुछ नहीं किया।
कुछ नहीं।
और ज्योतिष ने क्या किया? कुछ नहीं किया। हम सिर्फ ज्योतिष का जो घटिया रूप है वो दिखा रहे हैं, क्योंकि ज्योतिष से हमको ये मालूम होना चाहिए कि व्यक्तिगत क्या होगा वो तो बहुत बात की बात है, दुनिया का क्या होगा।
वो ही निकला सामने। हम्म। जी जी। बिल्कुल।
जब हमारा बीच में रशिया में गए थे और जगह गए थे, तो वो आपसे ये थोड़ी पूछते हैं कि साहब मेरी मेरी कुंडली में कब क्या होगा।
हम्म हम्म।
वो तो नहीं पूछ रहा, वो तो पूछ रहा है कि मेरे देश का क्या होगा, इस दुनिया का क्या होगा।
नहीं सर। हाँ।
तो ये भी तो एक ड्यूटी है ना ज्योतिषी की।
सर उसमें वो खास क्वेश्चंस के ये भी होते थे कि हमारा प्रयोजन क्या है, क्या है इस दुनिया में आने का, हम क्यों आए इस दुनिया में, हमारा लक्ष्य क्या है।
करेक्ट।
मतलब वहाँ पर तो ऐसे क्वेश्चन भी आपसे पूछे लोगों ने। सर हम खगोल शास्त्र की बात कर रहे हैं, खगोलीय गणनाओं की बात कर रहे हैं, तो पहले खगोलीय गणनाएं हुई तब ज्योतिष आया, उसका प्रादुर्भाव हुआ, या पहले ज्योतिष आया उसके बाद खगोलीय गणनाएं हुई?
देखिए ये थोड़ा वैसे ही है कि पहले मुर्गी आई कि अंडा आया, हाँ, उस, उस जैसा मामला है।
<laughs>
लेकिन इसको अगर सॉर्ट आउट करें तो जब आ, इस ब्रह्मांड का निर्माण होता है, जब उसके निर्माण की बात होती है, तब ये बड़ा विचारणीय मसला है।
जी।
अगर हम अपने हिसाब से करें तो बड़ा विचारणीय मसला है।
हम्म।
जब सूर्य अस्तित्व में आया, जब हम, हम इसकी बात करते हैं, आप जिस जिस गैलेक्सी में हम रहते हैं उसकी हम बात करते हैं, जब जिस ब्रह्मांड में हम रहते हैं, तो ऐसे तो कई ब्रह्मांड हैं, मल्टीवर्सेस हैं, वो अलग है।
जी। हम्म।
तो यहाँ पर जब हम सूर्य की बात करते हैं तो सूर्य से चूँकि हमारा पूरा लेन देन है, हमारी ज़िंदगी चलती है, तो उस ज़िंदगी में तो हमको सूर्य का अध्ययन करना पड़ेगा, हमको सूर्य की ज़िंदगी मालूम पड़नी पड़ेगी।
हम्म।
सूर्य का उदय हुआ और सूर्य का अंत भी तो होगा, यहाँ जो पैदा हो रहा है उसका अंत होगा, तो उसका अंत कब होगा, और उसका अंत होगा तो वो आकाश में इतने वर्ष रहेगा, तो उस वो आकाश कैसा होना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद जब नक्षत्र बने, आपको जानकर ताज्जुब होगा कि आज से साढ़े तीन चार लाख साल पहले नक्षत्र नहीं थी आकाश में, फिर वहाँ उसके बाद नक्षत्रों का बनना शुरू हुआ।
जी। अच्छा।
तो जैसे वो बोलते हैं बिग बैंग में कि धीरे धीरे ये आकाश निर्मित हुआ, तो नक्षत्र बहुत बाद में आए, तो बाद में नक्षत्र आए, फिर वहाँ से अध्ययन शुरू हुआ।
हम्म।
तो इन दोनों का इंटरलिंक्ड है मामला। तो आकाश से भी हम कह सकते हैं, खगोल से भी हम ज्योतिष निकाल सकते हैं और ज्योतिष से भी खगोल निकाल सकते हैं, दोनों इंटरलिंक्ड है।
सर जो क्लासिकल बुक्स हैं जैसे फल दीपिका है, होरा शास्त्र है, तो शायद उसमें नक्षत्रों का जिक्र नहीं है क्या?
इस इस तरह का नहीं है।
अच्छा।
वहाँ वो जो फलदीपिका या क्लासिकल पराशर की किताब आप बोल रहे हैं, वहाँ पर वो व्यक्ति की बात कर रहे हैं, व्यक्ति के व्यक्ति के भविष्य की बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म, जी, राशियों की और ग्रहों की।
वहाँ पर यूनिवर्स की बात नहीं हो रही, ब्रह्मांड की बात नहीं हो रही, कॉस्मोस की बात नहीं हो रही।
जी हाँ। जी जी। बिल्कुल।
मैं आपसे कॉस्मोस की बात कर रहा हूँ।
हम्म। जी जी जी।
कॉस्मोस एक बड़ा विषय है ज्योतिष का।
इसको खगोल शास्त्र बोलते हैं।
बिल्कुल। सर वो बात अभी जो पहले हुई कि पाश्चात्य खगोल विज्ञान और भारतीय खगोल विज्ञान में क्या भिन्नता है, ये बात बीच में अभी रह गई कि क्योंकि पाश्चात्य गणनाएं सूर्य को केंद्र मानते हैं और जो ये है हमारा भारतीय ज्योतिष चंद्रमा को, पृथ्वी को केंद्र मानता है, ये अभी थोड़ा सा क्लियर नहीं हुआ।
आपका जो कहने का मतलब पाश्चात्य ज्योतिष और भारतीय ज्योतिष, क्योंकि जहाँ तक खगोल शास्त्र की बात है, खगोल शास्त्र तो एक ही है।
जी।
जो एस्ट्रोनॉमी है वो, वो पाश्चात्य नहीं हो सकती, ना वो इंडियन हो सकती है, वो यूनिवर्सल हो सकती है।
जी। जी।
सूर्य तो यूनिवर्सल है ना, सबके लिए है ना।
जी, जी, जी।
सूर्य चंद्रमा तो आपके लिए अलग नहीं हो सकता, मेरे लिए अलग नहीं हो सकता, तो ना वो अमेरिका के लिए अलग हो सकता है, वो उसके लिए खगोल तो एक ही है।
हम्म, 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 बिल्कुल सर। हम्म, जी।
जिस तरह से आकाश है वैसे ही रहेगा। वो जो गणनाओं का जो पूरा वो है, क्योंकि हमारे यहाँ भी ये आपने सूर्य सिद्धांत की बात की, तो जो गणनाओं का हमारा आधार है वो सूर्य है।
जी।
गणना हम जब करते हैं, मनवंतरों की या युगों की गणना करते हैं, तो उसका आधार तो हमारा सूर्य ही रहेगा।
हम्म। हम्म, हम्म,
लेकिन जब उसका इम्पैक्ट है, उसका इम्पैक्ट हमें चंद्रमा से मालूम पड़ता है।
जी, जी, जी।
जैसा अभी मैंने बोला कि लॉकडाउन के दिनों में चंद्रमा का जो टेम्परेचर घट गया, जब टेम्परेचर घटेगा टेम्परेचर तो शांति वाला वातावरण था, तो यहाँ की रातें बड़ी शांत हो गई थी, रातें जल्दी शुरू भी हो जाती थी, लोग जल्दी सो भी जाते थे, तो लोगों की ज़िंदगी में बदलाव आना शुरू हो गया था।
हम्म, हम्म, जी, जी। राइट। हम्म।
क्योंकि आज जितनी ब्लू लाइट है, या यहाँ ब्लू लाइट है, आपके घर में ब्लू लाइट है, वो जो ब्लू लाइट है वो आपके मस्तिष्क के लिए ठीक नहीं है। इसलिए आज का आदमी इतना स्ट्रेस और स्ट्रेन में है।
हम्म।
पहला आदमी पचास साल पहले या सौ साल पहले का आदमी इतना स्ट्रेस और स्ट्रेन में नहीं था, क्योंकि इतनी लाइट में हम जीते हैं।
नहीं था, उसकी ज़रूरतें ही कम थी उसकी।
हमारा मोबाइल बंद ही नहीं होता, रात में हम मोबाइल अपने सराहने रख के सोते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
तो जो लोग सराहने रख के सोते हैं उनके लिए राय है कि भाई दूर रख के सो, वो बंद कर दो इसको, बंद कर दोगे तो कम से कम आधा आपका नुकसान होना बंद हो जाएगा।
<laughs> हाँ, राइट, हम्म।
बहुत सारे कैंसर तक इससे हो रहा है, और तो छोड़ो।
वो तो है ही सर, सुबह उठते ही आँख बात खुल बाद में खुलती है, पहले मोबाइल ऑन करते हैं।
तो इसलिए तो ये जो पूरा पूरा जो नेचर का जो वो था, तो जब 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 चंद्रमा का टेम्परेचर कम होगा तो डेफिनेटली हमारे पेड़ पौधों पे असर पड़ेगा, हमारे जानवरों पे असर पड़ेगा, हमारे मन मस्तिष्क पे असर पड़ेगा।
जी। बिल्कुल। हम्म।
तो ये सारा जो असर है, ये जो विज्ञान कर रहा है, ये अब अब कर रहा है, बड़ी अच्छी बात है।
जी। हम्म।
ये सारा ज्योतिष के अंतर्गत आता था। तो खगोल शास्त्र के बिना आप ज्योतिष नहीं कर सकते, और ज्योतिष ही खगोल शास्त्र को जिंदा रखे हुए था।
हम्म। जी, जी।
आज से 400 साल पहले का विज्ञान है, उससे पहले खगोल की बात कौन कर रहा था?
बिल्कुल।
ज्योतिष कर रहा था, और तो कोई विषय नहीं कर रहा था, इतिहास नहीं कर रहा था, हिस्ट्री नहीं कर रही थी, इकोनॉमिक्स नहीं कर रही थी, सोशियोलॉजी नहीं कर रही थी, और जो भी साइकोलॉजी थी वो नहीं कर रहा था, धर्म भी नहीं कर रहा था, ज्योतिष बात कर रहा था।
हम्म, ज्योतिष करा। बिल्कुल सर। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी, जी, धर्म भी नहीं कर रहा था। प्राचीन एस्ट्रोनॉमर जो हमारे थे कॉपरनिकस, गैलीलियो, इन्होंने टेलीस्कोप के माध्यम से तारों को देखा, ग्रहों को अध्ययन किया।
इसके बाद और भी एस्ट्रोनॉमर आते रहे और रिसर्च होती रही। तो उसमें जो ज्योतिष में हम ग्रहों की बात करते हैं, तो जैसे रिसर्च इतनी हुई है, तो क्या ग्रहों के उसमें फलित में भी परिवर्तन आया और उसके ज्योतिषी सिद्धांतों पर भी कुछ फ़र्क पड़ा इन सब का?
देखिए, पृथ्वी तो पहले भी घूम रही थी, गैलीलियो से पहले घूम रही थी,
हाँ जी। पर पहले सी हुआ कि पृथ्वी चपटी नहीं है, फिर रिसर्च हुई पृथ्वी चपटी है।
घूम तो रही थी, घूम तो रही थी, मान्यता अलग है, मान्यता लोगों की अलग, घूम तो रही थी।
हाँ जी। जी जी। जी। जी।
तो वो घूम रही थी, इस पर मैंने बोला इसके ऊपर तो आर्यभट्ट ने उससे पहले कई कई सेंचुरीज पहले चौथी पांचवी सेंचुरी में ये सिद्ध किया, लेकिन आर्यभट्ट और ब्रह्मभट्ट में एक एकाना होने के कारण तो ये बात जो एक्सेप्टेंस होनी चाहिए थी वो नहीं हुई।
हम्म। हम्म।
फिर हमारा देश गुलाम होता चला गया, कभी मुसलमान आए, मुगल आए, कभी ये आए, तो उन लोगों ने जब भी आप किसी देश को गुलाम करते हैं, ये गुलाम होता है, तो सबसे पहले आप उसके इतिहास पर, उसकी एजुकेशन पर अटैक करते हैं।
हम्म। जी।
तो जो आपके जो विश्वास है उसको तोड़ते हैं।
हम्म।
तो विश्वास को तोड़ने का तरीका कैसे क्या हो सकता है कि आप उनकी जनरेशन को स्पॉइल कर दें।
बिल्कुल।
जनरेशन को स्पॉइल करने के लिए आप उनकी एजुकेशन का सत्यानाश कर देते हैं। तो हमारी जो एजुकेशन का सत्यानाश हुआ, उससे हमें ऐसा लगने लगा कि ये ग्रीनविच मीन टाइम है, गैलीलियो से पहले हम जानते नहीं थे, कॉपरनिकस से पहले हम जानते नहीं थे, लेकिन हम जानते पहले थे, लेकिन हमने उतना प्रचार प्रसार नहीं किया।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। नहीं हुआ था बिल्कुल।
हमारा जो पूरा शास्त्र है वो श्रुति और श्रवण का है। आपने मेरे से सुना, आपने उसे याद किया, बात आगे बढ़ी।
जी हाँ।
लेकिन जो वेस्टर्न का पूरा अप्रोच था उनका लिखित का था, तो हमारे पास लिखित में नहीं था।
जी।
तो ये हम ये एविडेंस हमारे खिलाफ चला गया। इसलिए हमें मालूम पड़ता है कि हमारा सारा खगोल शास्त्र जो है बाहर से आया, लेकिन ये एक मिथ है और इस मिथ को टूटना चाहिए।
हम्म हम्म। तो क्या इसका जो मतलब जो हो रहे हैं परिवर्तन, नई नई रिसर्च हो रही है रोज, तो उसका ज्योतिष के सिद्धांतों पर तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा ना?
मैंने जो भी जो भी नए नए परिवर्तन आकाश में होते हैं, जैसे अभी बृहस्पति जो है 2025 मई से लेकर 2033 तक और 2036 से लेकर 2043 तक अतिचारी रहेगा 16 वर्ष।
जी हाँ। जी हाँ।
इसके ऊपर हम बहुत सारा रिसर्च बहुत पहले से कर रहे हैं।
जी।
तो ये जो आकाश में बड़ा भारी परिवर्तन है, इससे पहले पिछले हज़ार साल में ऐसा नहीं हुआ।
सर आपने बताया कि महाभारत काल में हुआ था ऐसा, एक बार आपने पहले बताया था।
महाभारत काल में उल्टा हुआ था। महाभारत काल में बृहस्पति वक्री हुआ था छः साल तक, उसका मोशन स्लो हो गया था।
जी जी, अब अतिचारी हुआ है।
अब इसका मोशन अतिचारी होगा।
जी जी।
जब बृहस्पति का संबंध बहुत सारी चीज़ों से के अलावा धर्म से है, जब वो स्लो होगा तो धर्म की हानि होगी।
हम्म हम्म।
इसलिए कृष्ण बोलते हैं कि यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य।
हम्म।
तो वहाँ वो इस तरह की बात करते हैं कि उसके धर्म के उत्थान के लिए फिर मैं आता हूँ।
जी। हम्म।
तो अब ये धर्म का पतन हुआ था, उसका ह्रास हुआ था, अब एक नई स्थिति क्रिएट हो रही है।
हम्म, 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 जी, जी।
ये आपको आने वाले समय में मेरी किताबों में, मेरे वीडियोस में देखने को मिलेगा।
सर, खगोल शास्त्र जो आकाशीय घटनाओं की बात करता है, तो क्या ज्योतिष को भी वैज्ञानिक प्रमाणित करता है या सिर्फ ज्योतिष को हम एक देवी विद्या ही मानकर चले?
देखिए, विद्याएं तो सारी देवी होती, सारी जितनी भी ज्ञान होता है, ज्ञान तो देवी,
जी हाँ। क्योंकि जब हम बात करते हैं ज्योतिष पढ़ने की तो हम कहते हैं ये साइंस है, जब फलित की बात करते हैं तो फिर कह देते हैं दे, देवी विद्या है।
दोनों बातें हैं। देखिए, जब हम बात करते हैं साइंस की बात करते हैं, दो दो और चार होते हैं, लेकिन ज़िंदगी में दो और दो चार नहीं होते हैं।
जी।
कोई पाँच भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन गणना में दो और दो चार होंगे। तो जब हम ज्योतिष में गणना की बात करते हैं तब हम उसको बोलते हैं कि ये गणित है।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब हम बोलते हैं कि क्या होगा, क्योंकि आदमी को जो फल मिल रहा है, किसी भी आदमी को, उसको फल मात्र एक जन्म का फल नहीं मिल रहा।
जी।
ये ज्योतिष की पहली मान्यता है। आपके इस जन्म से पहले कोई जन्म आपका था
जी हाँ।
और अब ये एक आपका जन्म है, इसके बाद भी आपका जन्म है जब तक आप मुक्त नहीं हो जाते।
जी।
तो ये हमारे आध्यात्म की मान्यता भी है, ये हमारे ज्योतिष की मान्यता भी है। तो जब तक आपका निर्वाण नहीं हो जाता, जब तक आप एनलाइटन नहीं हो जाते, जब तक आप मुक्त नहीं हो जाते, तब तक आपका चलता रहेगा।
जी हाँ।
तो उसमें जो आपके कर्मों का फल है वो आपको भोग भोगना पड़ेगा।
बिल्कुल।
वो जो आपके कर्म हैं वो सीक्रेटिव कर्म है, वो आप भी नहीं जानते।
जी। जिन्हें हम वो कहते हैं वो संचित क्रियामाण और प्रारब्ध क- जो कर्म है।
सं जी, वो जो प्रारब्ध वाले जो आपके कर्म हैं, तो कौन सा कर्म आपका फलित हो रहा है इस जन्म में, वो गणना में नहीं आ सकता, क्योंकि वो आपका व्यक्तिगत फल है।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
गणना एक सपाट सपाट सिस्टम है, दो दो चार है।
हाँ, हाँ, हाँ। जी, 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 जी।
लेकिन ज़िंदगी जो देखिए, टाइम ऐसे चलता है लीनियर। अभी हम आधा घंटा पहले थे, टाइम ऐसे चलता है, लेकिन जीवन यूँ चलता है।
जी।
बच्चा पैदा होता है, बड़ा होता है, मरता है, फिर उसका बच्चा पैदा होता है, तो ये ज़िंदगी राउंड राउंड में चलती है, लेकिन उम्र टाइम लीनियर चलता है।
से हाँ।
आज आप एक साल के थे, फिर दो साल के, फिर पचास साल के, नब्बे साल के, ख़त्म।
जी।
तो दोनों का अलग है, तो दोनों को समझना पड़ेगा।
आजकल खगोल शास्त्री अन्य ग्रहों पर भी जीवन तलाश रहे हैं और काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए हैं। तो आने वाले समय में क्या ज्योतिष पर इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा? तब ज्योतिष को किस लिए कैसे लिया जाएगा? ये भी विचारणीय विषय है।
देखिए, हमारे यहाँ पर हम ऑलरेडी बोलते हैं कि चौदह लोक हैं।
जी।
सात लोग पृथ्वी के नीचे हैं और सात लोग पृथ्वी के ऊपर हैं।
हाँ जी। जी।
तो चौदह लोगों की बात तो हमारे यहाँ ऑलरेडी शास्त्रों में है, पुराण पुराणों में है, वेदों में है। तो हम तो ऑलरेडी बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
जो साइंस बात कर रहा है, आज आप कर रहा है कि वो दूसरे लोक में है।
हाँ जी।
हम तो पहले बोलते हैं कि इंद्रलोक भी है, स्वर्ग लोक भी है, नरक लोक भी है, पाताल लोक भी है, तल भी है, अतल भी है, तो हम सबकी बात तो कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
हमारे गुरुजी बोलते हैं महाअवतार बाबा जी की अठारह लोक हैं, तो अठारह लोकों में भी लोग, लोगों का वास है। वो अठारह लोक की बात करते हैं, चौदह लोक की बात तो हर लोग कोई कर रहा है। और अब जैसे जैसे आदमी का विकास होता है तो फिर आदमी ढूंढना शुरू करता है कि इस, इस लोक के अलावा, इस पृथ्वी लोक के अलावा और कौन सा लोक है, क्योंकि अब हम ज्ञान का एडवांसमेंट हो रहा है।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
जब ज्ञान का ह्रास हो रहा था तब ये ज्ञान खो गया था। पहले आदमी आत्मा से परमात्मा को ढूंढने का प्रयास कर रहा था, अब आदमी चिप लगा के ढूंढने का प्रयास कर रहा है।
जी। नहीं, जैसे अब आ, उसमें चंद्रमा पर अब उन्होंने जीवन तलाश लिया है, हो सकता है आने वाले समय में लोग वहाँ रहना भी शुरू कर दें, ये आगे की बात हो रही है। तो वहाँ पर जब जीवन जीवन होगा, मतलब प- बढ़ेगा, संतान होगी, तो कैसे मतलब ज्योतिष को लिया जाएगा, या अब इसको यहीं छोड़ा जाए या इससे पर कुछ विचार किया जाए?
देखिए, नहीं इसको लिया जाए, जैसे जैसे चंद्रमा का ताप कम हो रहा है, उसका केल्विन कम हो रहा है, तो ये कम होते होते आज से 28 से तीस हज़ार साल के बाद चंद्रमा लुप्त हो जाएगा।
जी।
और जब चंद्रमा आकाश में लुप्त हो जाएगा तो स्त्रियों के पीरियड्स होना ख़त्म हो जाएंगे। ऐसे ही आपने देखा होगा उनकी पीरियड्स में बड़े बड़े फ़र्क आ गए, बहुत सारे फ़र्क आ गए, उनके पीरियड्स नॉर्मल नहीं है।
हम्म। अभी भी ऐसा हो रहा है, हाँ जी। जी।
और आने वाले हर वर्ष में इसमें परिवर्तन आएगा।
हम्म।
और बहुत सारी स्त्रियां देश, इस देश में बच्चा पैदा भी नहीं करना चाहती, विदेशों में तो करना ही नहीं चाहती। तो आने वाले तीस हज़ार साल के बाद स्त्रियां बच्चा पैदा नहीं करेंगी।
हम्म हम्म हम्म।
बच्चा पैदा करने का कोई नया ट्यूब वगैरह इस्तेमाल करना पड़ेगा।
हम्म।
ये भी ज्योतिष का विषय है, इस पर इस पर हम कभी चर्चा नहीं करते।
सर अभी भी लोग दंपत्ति की बात करें, उन्हें दिक्कत कई हो, मतलब ऑलमोस्ट दिक्कत हो ही रही है, ज़्यादातर केसेस ऐसे होते हैं।
बिल्कुल हो रही है दिक्कत, बिल्कुल दिक्कत हो रही है, क्योंकि चंद्रमा का पावर घट रहा है।
हम्म हम्म।
जिस तरह से चंद्रमा का पावर घटता जाएगा, अभी तो हमको दिख, दिखना शुरू हुआ है ना, जब और और घटना शुरू होगा, क्योंकि अभी कल मैं दुबई से आ रहा हूँ, Dubai is not very important, वो पूरी तरफ रात ऐसा मालूम पड़ता है कि दिन है।
हाँ जी। दिन है, हाँ।
ये तो इंडिया में मालूम पड़ता है हर जगह रात ही दिन है, तो रात का तो कॉन्सेप्ट ही ख़त्म हो गया।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
आपको जंगल में कहीं रात दिखने को मिलेगी या हिमालय पे जाके रात देखने को मिलेगी जब आपको तारे दिखते होंगे।
हम्म। हम्म
पहले आपकी छत पे तारे दिखते थे, अब आपको तारे नहीं दिखते।
जी।
तो जब हमने चंद्रमा के असर को ही ख़त्म करना शुरू कर दिया और चंद्रमा धीरे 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 रिड्यूस होता जा रहा है, उसका केल्विन का कैलकुलेशन जो ख़त्म होता जा रहा है, तो आने वाले तीस हज़ार साल के बाद हम आप तो नहीं होंगे, लेकिन कोई भी स्त्री हर स्त्री बांझ हो जाएगी, कोई भी स्त्री बच्चा पैदा नहीं कर पाएगी, या कोई नई टेक्निक ढूंढ के आने पड़ेगी आदमी को।
जी हाँ। हम्म हम्म। हम्म। जो आपने बोला कि इसका सबसे ज़्यादा असर फीमेल पर पड़ रहा है, तो क्या अभी उन हम अपने जैसे अभी जो बच्चियां हैं या जो भी ग्रो कर रहे हैं, युवा युवा लड़कियां हैं, उनको कुछ ऐसे बता सकते हैं, कुछ उनको सुझाव दे सकते हैं कि वो इस चीज़ समस्या से काफ़ी हद तक निजात पा जाए?
बिल्कुल ठीक बात है। वैसे भी जो चंद्रमा जो है स्त्री ग्रह है, चंद्रमा को स्त्री ग्रह मानते हैं, करेक्ट, राइट।
जी। हाँ जी।
और पृथ्वी स्त्री है, धारणी, पृथ्वी जो धारण करे, स्त्री जो धारण करे, तो दोनों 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 के गुण एक से हैं।
जी। धारणी। हम्म। जी। हम्म।
तो जो जो फर्क आता है चंद्रमा में, क्योंकि चंद्रमा का जो पैटर्न है वो 28 दिन का होता है, आदमी का पैटर्न जो है वो सेकंड्स का होता है।
हम्म। हाँ जी।
आ, कोई आदमी एकदम गुस्से में आ, आ जाता है, फिर वो नॉर्मल हो जाता है। कोई आदमी किसी को पसंद करना शुरू कर देता है, उसको हेट करना शुरू कर देता है, क्योंकि स्त्री ऐसा नहीं करती।
हम्म।
स्त्री का किसी व्यक्ति के प्रति हेट करना या उसे प्रेम करना एक लंबा प्रोसेस है। वो एक दिन में ना तो उसे पसंद करती है ना उसे हेट करती है, लेकिन जब वो तय कर लेती है वो ख़त्म कर लेती है, क्योंकि उसका मून से साइकिल रिलेटेड है, उसका साइकिल सूर्य से रिलेटेड नहीं है।
हम्म। जी। जी हाँ।
सुपर ये आदमी का जो है सूर्य से रिलेटेड है, और वो इसलिए बहुत जल्दी जंप मारता रहता है, अभी एक्साइट हो गया, और इसका संबंध सेक्स से भी है, उसका सेक्स से भी हम देख सकते हैं, एक्साइट हो गया, ख़त्म हो गया।
हम्म हम्म। जी।
स्त्री ना तो एक्साइट होती है ठीक से आसानी से, ना ही वो नेगेटिव होती है।
हम्म हम्म।
दो, दोनों स्थिति, दोनों स्थितियाँ तो हमको समझना पड़ेगा। तो अगर स्त्री में स्त्रियोचित गुण नहीं है, गीता में भगवान कृष्ण ने छह गुण बताए स्त्रियों के। उसके बाद श्री होना चाहिए, श्रद्धा होना चाहिए, ममत्व होना चाहिए, धैर्य होना चाहिए, संयम होना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म।
अगर स्त्री उन गुणों का पालन करती है तो फिर उसमें ममत्व कम नहीं होगा।
तो कितना इजी तरीके से आपने बताया कि जो अपने जो गुण हैं, अपने नैसर्गिक गुण हैं, उनको नहीं छोड़ना है, चाहे हम जितने मर्जी एडवांस हो रहे हैं, उस मतलब आधुनिकता में आ रहे हैं, पर हमें अपने जो एक जड़ है, अपनी एक रूट है, उससे जुड़े रहना है।
उनको नहीं छोड़ना है, एडवांस हो जाए, ठीक बात। तो ये सारी जो बातें आपको बता रहा हूँ, ये ज्योतिष की बातें हैं।
हम्म हम्म हम्म।
ये ये एक ज्योतिषी को अपने बारे में सोचना चाहिए, अपने धन कमाने के बारे में सोचना चाहिए, उपाय भी बताना चाहिए, लोगों की समस्या भी हल करना चाहिए।
जी।
लेकिन इस दुनिया में क्या होने वाला है, क्या हुआ है, क्या होगा, इसकी अगर उसे खबर नहीं है तो वो अधूरा ज्योतिषी है,
बिल्कुल।
मतलब ही ज्योतिषी है।
हम्म। और हो भी यही रहा है अब, इसीलिए तो मतलब ज्योतिष का इतना मतलब ह्रास भी हो रहा है, लोगों का विश्वास हटता जा रहा है। सर अब ग्रहण की बात करते हैं तो जैसे सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण जो होना, ये भी खगोलीय गणना ही है।
जब हम ज्योतिष की बात करते हैं तो हम सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के शुभ और अशुभ प्रभाव बताते हैं, और जब खगोल शास्त्र इन प्रभाव को मानता है क्या कि इसके शुभ अशुभ प्रभाव को, क्योंकि वो तो मानता है कि ऐसा कुछ योग बनता है तो रासायनिक गैसें निकलती हैं, इसलिए मतलब इसको देखना नहीं चाहिए, नंगी आंखों से आना नहीं चाहिए। ज्योतिष की बात करें तो मंदिर के पट बंद हो जाते हैं, जब खुलता है तो उनको अच्छी तरह से धोया जाता है, मूर्तियों को दोबारा से वस्त्र पहनाए जाते हैं, श्रृंगार किया जाता है। तो ये दोनों चीज़ों में अलग-अलग क्या है?
देखिए, अभी जैसा मैंने आपको बोला कि लॉकडाउन के समय में मून का जो एनर्जी कम हो गई, तो शायद वर्तमान साइंस ने, खगोल शास्त्र ने पहली बार इस पर विचार किया।
जी।
ये एक नई रिसर्च है, इससे पहले उन्होंने इस तरह से रिसर्च नहीं की, जबकि हमारे ऋषि मुनियों ने, उन्होंने जानने का प्रयास किया।
हम्म हम्म।
उन्होंने बोला कि ये जो ग्रह है, जैसे मैंने आपसे बोला कि चंद्रमा जो है स्त्री ग्रह है, स्त्री ग्रह तो जो स्त्रीण जो भी एरियाज हैं उस पर उसका अपना असर होगा।
जी। हम्म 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 हम्म।
इसी तरह से जो सूर्य है वो, वो पुरुष ग्रह है। पुरुष यानी जो एनर्जी दे, दे रहा है, एक एनर्जी दे रहा है, एक पॉजिटिव पोल है, एक नेगेटिव पोल, एक रिसीवर है, एक देने वाला है।
हम्म हम्म।
तो ऐसे ही दुनिया चलती है। तो पुरुष प्रकृति की हम बात भी करते हैं कि पुरुष प्रकृति से दुनिया अस्तित्व में आई।
जी। हम्म हम्म।
इसी तरह से हम और आप भी पुरुष प्रकृति के मेल से ही आते हैं। तो उन दोनों का है, वहाँ पर जब सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो तो इनके असर एपरेंट ना होकर सटल होते हैं, बहुत सूक्ष्म स्तर पर असर होते हैं। ये उन लोगों को मालूम पड़ते हैं जो योग में हैं या जो उस तरह से वो जो गहरे में उतरे हुए हैं उनको मालूम पड़ते हैं।
जी।
जैसे अभी आपने बोला दो साल, जो दो, दो तीन साल पहले जब लॉकडाउन था तो उस समय एक अलग माहौल पूरी दुनिया में शांति का माहौल था।
जी हाँ। हम्म।
मोर भी आ गए थे, पक्षी भी आ गए थे, जानवर भी आना शुरू हो गए थे, वेल भी आना शुरू हो गई थी।
जी हाँ, बिल्कुल।
तो एक अलग सा माहौल था, क्योंकि नेचुरल माहौल था।
हम्म।
पृथ्वी शांति के मूड में थी, चंद्रमा शांति के मूड में था।
हम्म। बिल्कुल।
तो चंद्र जो पृथ्वी से रेडिएशन था वो घट गया था, तो रेडिएशन नहीं हो रहा था तो शांति हो रही थी।
हम्म।
तो ये वो ऐसे शांति के माहौल में हम देखेंगे तो वहाँ पर हमको ग्रहण का असर सीधा सीधा देखने को मिलेगा। अब इस इतना चकाचौंध के वर्ल्ड में हमको नहीं देखने को मिलेगा।
हम्म हम्म हम्म।
और आदमी चाहता है कि एकदम गोली कोई मार दे तो मालूम पड़ेगा, तो ये गोली मारने वाला मामला नहीं है। सटल लेवल पर दिक्कत हो रही है।
हम्म।
ये जो आपका मोबाइल है ये हर आदमी को बीमार कर रहा है, लेकिन ये ऐसे एकदम कैंसर किसी को नहीं कर रहा, लेकिन हर किसी को असर हो रहा है।
जी। जी, बिल्कुल।
तो कुछ चीज़ें बड़ी सटल लेवल पे काम करती हैं। आप सूर्य के नीचे खड़े हो जाएंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा, गर्मी के दिनों में दो घंटे के अंदर आपकी हालत ख़राब हो जाएगी, जबकि चंद्रमा में ऐसा नहीं होगा।
बिल्कुल। जी, बिल्कुल।
तो उन दोनों की प्रकृति को समझना पड़ेगा। तो उन दोनों की प्रकृति से मिलकर हमारी प्रकृति बनी हुई है।
हम्म।
सर, ग्रहण की बात की तो फिर एक और अलग से ही क्वेश्चन एक सामने आ रहा है कि जब ग्रहण लगता है तो कहते हैं गर्भवती स्त्री को आ, कुछ मतलब कैंची नहीं यूज़ करना चाहिए, काम नहीं करना चाहिए, बच्चे पर असर आता है। मुझे एक याद भी आ रहा है कि मैं कोई रिलेटिव है, वो उनका मतलब प्रेगनेंसी में उन्होंने मशीन चला, उनका बेटा था ना, उनके हाथ पैर ठीक नहीं थे, तो उन्होंने बोला मैंने प्रेगनेंसी में मशीन चला ली थी, सिलाई मशीन चला ली थी। तो क्या ऐसा होता है क्या?
जिस ज़माने में ये लिखा गया था शास्त्र, जैसे मान लीजिए वहाँ पर चंद्र ग्रहण हो रहा है या सूर्य ग्रहण हो रहा है तो अंधकार हो जाएगा।
हम्म।
वहाँ अब वहाँ तो बत्ती थी नहीं, बिजली, आपने बल्ब जला लिया, ट्यूबलाइट जला ली, लेकिन आज ऐसा नहीं है, तो उसको उस तरह से हमको मानने की ज़रूरत भी नहीं है कि वो अब उस अलग माहौल की बात कर रहे हैं कि जहाँ पर बिजली नहीं है और जहाँ पर अगर आपने सुई चला दी है, चाकू चला दिया, तो आप अपने को हर्ट कर सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
भीतर वाले को हर्ट करें वो तो बात की बात है, लेकिन आप अपने को बिल्कुल डेफिनेटली हर्ट कर सकते हैं और आप गलत कुछ इस करेंगे तो उससे आपको नुकसान हो सकता है। तो बेसिकली कुछ मान्यताएं इस कारण भी थी क्योंकि जैसे ही सूर्य ग्रहण होता है तो एकदम अंधकार हो जाता है, चंद्र ग्रहण होता है तो अंधकार हो जाता है।
जी हाँ।
अब आप कल्पना कीजिए, आप गाँव में हैं, वहाँ पर ना कोई सड़क पे सड़क की लाइट है, ना घर की लाइट है, ना यहाँ की लाइट है, आप अपना दिया बुझा के सो रहे हैं, रात की ग्यारह बजे ग्रहण हो रहा है और आप अपना मशीन चलाना शुरू कर देंगे, तो you can hurt yourself.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस एंगल से भी बहुत सारी बातें, बहुत सारी बातें इस समाज में हम यूँ भी यूँ भी की जाती थी, एक आदमी में फियर पैदा किया जाए ताकि वो गलत कदम ना उठाए, तो उसको हमने बाद में सबको सबको धर्म से जोड़ दिया, लेकिन वो गलत कर दिया।
ना उठाए, उसको उससे जोड़ धर्म से जोड़ दिया। जी जी जी। जैसे अब इतने रिसर्च हो रहे हैं, तो क्या आपकी मतलब आप इतना मनन करते रहते, चिंतन करते हैं और सब मतलब जो भी हो रहा है उस पर बहुत ध्यान देते हैं, तो ऐसी कोई रिसर्च जिसने अ, मतलब खगोल गणनाओं की और ज्योतिष की विचारधारा ही बदल दी, एक अलग दिशा प्रदान कर दी।
नहीं, बहुत सारी गणनाएं, बहुत सारी गणनाएं होती रहती हैं। बीच में रशियन साइंटिस्ट ने एक रिसर्च की थी कि जब बृहस्पति पृथ्वी के पास होता है तो वो एक ऐसा समय होता है कि जब युद्ध नहीं होते, अर्थक्वेक्स नहीं होते, एक बड़ा शांति का वातावरण देखने को मिलता है।
जी। जी।
और जब शनि पृथ्वी के पास होता है तो इसके विपरीत महामारी होती है और अनसेटलमेंट होता है, झगड़े फसाद बहुत होते हैं, बीमारियां बहुत होती हैं।
हम्म। जी हाँ।
तो विज्ञान भी मदद कर रहा है, तो विज्ञान से हमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हम खुद तो खुद अपने आप को वैज्ञानिक मानते ही हैं और दोनों को मिलके काम करना चाहिए। मैं तो बल्कि चाहता हूँ कि नासा या वैज्ञानिक जो भी हैं, मैं तो वैज्ञानिक लोगों से मिलता रहता हूँ, यूनिवर्सिटी में जाके लेक्चर देता हूँ, तो जब मैं वहाँ उन लोगों से बोलता हूँ तो उनको मेरी बात समझ में आती है, मेरे को उनकी बात समझ में आती है। तो बहुत सारी चीज़ें जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है या एआई है एआई का इस्तेमाल करके बहुत सारी चीज़ें हम सीख सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से।
जी, जी। हम्म, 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 जी।
इन सब का मेल होना चाहिए और ये हमारे एक एंशिएंट विज्ञान है। जैसे हम योगा को एक्सेप्टेंस किया है पूरी दुनिया ने, जैसे आध्यात्म को पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट किया है, इसी तरीके से ज्योतिष भी इन दोनों से किसी तरह से कम नहीं पड़ता, बल्कि ज़्यादा ही पड़ता है।
हम्म, जी, जी।
और इसका भी, क्योंकि ज्योतिष बात कर रहा है, बता रहा है कि कब से कब तक आप कुछ कर सकते हैं, टाइम बाउंड कर रहा है आपको, क्योंकि टाइम के बियॉन्ड आप कुछ नहीं हो रहा, तो वो उसकी बात कर रहा है।
हम्म। कुछ नहीं होगा, बिल्कुल।
तो उस समय का कैसे उपयोग करना है, ज्योतिष इसकी बात करता है।
सर वैसे इसके ऊपर हल्का हल्का सा प्रयास तो शुरू हो चुका है, जिसे आप बार बार बात कर रहे हैं आजकल अतिचारी बृहस्पति की, तो आई I am Udaipur में उन्होंने एक लेक्चर रखा ही ना आपका, उन्होंने प्रभावित हुए तभी उन्होंने इस पर लेक्चर रखा। अभी आने वाले समय में आपका वहाँ भी होना है, हार्वर्ड में भी, तो लोग प्रभावित तो हो ही रहे हैं कहीं ना कहीं, इसको तवज्जो तो दे ही रहे हैं ना साइंस में इसको।
हाँ, तवज्जो देना पड़ेगी क्योंकि क्योंकि भारतीय ज्योतिष इतना महान ज्योतिष है, वैदिक ज्योतिष है, हमने इसको दो कौड़ी का बना दिया।
जी जी।
तो मेरा अपना प्रयास है कि मैं अपने लेवल पर शुरू दिन से, जब से मैं शुरू इस लाइन में हूँ, मैं इसको एक जहाँ का बिलोंग करता है, ये वहाँ आकाश की, आकाश का विषय है, तो मैं इसको अपनी अपनी दुनिया छोड़ने से पहले वहाँ देखना चाहता हूँ।
जी हाँ। जी। सर मुझे याद है आप ग्वालियर मेरे पेरेंट्स के घर आए थे, तो मेरी मदर बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल है, तो आप जब चले गए, आपने लंच किया उसके बाद चले गए, तो मेरी मदर बोलती है कि भाभी जी, आप पंजाबी में बोली कि भाभी जी इस लोक दे नहीं लगते, मतलब <laughs> भाभी जी इस लोक के नहीं लगते, <laughs> वो किसी और दुनिया के हैं। <laughs> कुंडली की बात करें तो जब जुड़वा बच्चे होते हैं तो उनकी सेम कुंडली होती है, एक सी कुंडली होती है, और हमें पता होता है जुड़वा बच्चों की कुंडलियाँ हैं, तो अलग नज़रिए से देख लेते हैं जो भी ज्योतिषी हैं या जो। पर कई बार ऐसे होता है एक ही समय में अलग-अलग जगह जन्म हो रहे होते हैं और कोइंसिडेंटली वो कुंडलियाँ सा आ जाती हैं, कभी एक आई कुछ टाइम बाद दूसरी कुंडली आ गई, एक आध मिनट का पाँच मिनट का फ़र्क है, परंतु फलित अलग-अलग हो जाता है, तो कैसे किया जाए मतलब?
इस पे हमने काफ़ी रिसर्च की थी शुरू में।
जी।
तो मैं ग्वालियर से हूँ, तो हमारे पास माधवराव सिंधिया की कुंडली थी,
हाँ, क्योंकि देख रहे रहन सहन अलग है, भाग्य अलग है उनका।
वो जो रहे नहीं। और उसी समय एक गोल्ड स्मिथ यानी सोनार, सोनार की कुंडली थी।
जी।
तो एक सोनार छोटा सा और एक महाराजा तो दोनों ही कुंडली अलग थी, लेकिन दोनों का वातावरण अलग था, माहौल अलग था। तो वहाँ से हमको बात समझ में आई कि जो चूँकि कुंडली दोनों की एक थी, ग्रह नक्षत्र वगैरह एक थे, तो बहुत सारी चीज़ कॉमन कॉमन थी उनके उसमें। कॉमन इन द सेंस वो भी छोटी सी कम्युनिटी में उसकी काफ़ी इज्जत थी, लोग जानते थे उसको, मानते थे।
जी। हम्म।
ये सारी चीज़ें कॉमन थी, लेकिन जैसा मैंने बोला कि आपका जो प्रारब्ध है और कौन से प्रारब्ध का आपको क्या मिल रहा है, वो आपने कौन से पुण्य किए हैं पहले, तो वो अलग है।
हम्म।
तो कुंडली तो यहाँ तो कुंडली बन जाती है, लेकिन वो जो आपको मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, लेकिन अपनी कम्युनिटी में काफ़ी प्रोमिनेंट था वो, इतना महसूस किया हमने। तो हमने तब अध्ययन किया था बहुत, I think almost forty five years back, हम दोनों ही कुंडली लेके घूमा करते थे।
हम्म। जी जी। मतलब तो ये हुआ किसी इंडस्ट्री का कि घर कोई बच्चा पैदा हो रहा है राजयोग लेके तो उसकी एक इंडस्ट्री और लग जाएगी। किसी रिक्शे वाले के यहाँ अगर राजयोग लेके बच्चा पैदा हो रहा है तो उसका ऑटो आ जाएगा, ऑटो रिक्शा आ जाएगा।
करेक्ट,
यही मतलब हुआ इसका तो।
यही मतलब हुआ, क्योंकि वो ग्रह का असर तो हुआ, लेकिन चूंकि हमको हमारे पूर्व जन्म के पुण्य और पापों का फल मिलता है, और चूंकि अगर किसी जन्म में मिल रहा है तो उसकी गणना के लिए आपको तीसरी आंख चाहिए।
जी। हम्म। हाँ बिल्कुल।
ये दो आंखों का काम नहीं है फिर ये।
नहीं है। और उसके लिए क्या करना होगा? <laughs> तीसरी आंख के लिए इसका जो देख रहे होंगे तो उनकी ये जिज्ञासा भी हो गई होगी।
उसके लिए आपको शुद्ध रहना होगा, ध्यान करना होगा, मेडिटेशन करना होगा, और जितने आप शुद्ध होते जाते हैं उतना आपको क्लियर दिखना शुरू हो जाता है।
मेडिटेशन। हम्म, जी जी जी। तो जैसे आज के आधुनिक विज्ञान और तकनीक के युग में ज्योतिष का क्या स्थान है? क्या यह केवल एक पारंपरिक मान्यता है या इसमें आधुनिक युग के लिए भी कुछ मूल्य है?
देखिए, आधुनिक युग में तो ज्योतिष का सबसे ज़्यादा महत्व है कि हम जब सोचा करते थे कि अगर ज्योतिष और कंप्यूटर मिल जाएंगे तो ज्योतिष को एक नया विराट स्वरूप मिलेगा, तो मिला भी। और जब हमने 82 में जब कंप्यूटराइज किया तो उससे ज्योतिष घर घर पहुंचा और ज्योतिष के प्रति इतनी जागरूकता मिली।
जी हाँ।
आज जो भी कोई क्लाइंट आपके पास आता है तो वो आपसे बहुत सारे प्रश्न करता है, उसको नक्षत्रों के बारे में जानकारी है, ग्रहों के बारे में जानकारी है, वो आपसे प्रश्न करता है।
जी हाँ। बिल्कुल।
तो प्रश्न करता है तो अगर आप उत्तर दे सकते हैं तो वो बड़ा प्रसन्न होकर जाता है और उसके जो डाउट्स होते हैं वो क्लियर होते हैं। तो एक जिज्ञासा बढ़ी, आम आदमी तक ज्योतिष पहुंचा, ये बहुत बड़ी बात है। और दूसरा, जब टेलीविज़न शुरू हुआ उसको भी इत्तेफाक से मैंने ही शुरू किया इस देश में।
हम्म।
उसके बाद ज्योतिष घर घर पहुंचा।
जी हाँ।
तो आज जैसे आज तो बहुत सारे माध्यम हैं, तो इस सब से ये सब फ़ायदे हो रहे हैं। एआई जैसे है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये आया तो इससे और कई सारे फ़ायदे होंगे।
जी।
तो जितनी भी टेक्नोलॉजी आ रही है इस दुनिया में, वो हर क्षेत्र में कमाल करती है। तो हर क्षेत्र में अगर कमाल करेगी तो ज्योतिष में कमाल क्यों नहीं करेगी? क्योंकि ज्योतिष में बहुत कुछ गणनाओं से हमको मालूम पड़ता है। हम ग्रहों की गणना कर सकते हैं, आज से हज़ार साल बाद कौन ग्रह कहाँ होगा, इसकी गणना आप कंप्यूटर पे एक मिनट में कर सकते हैं।
जी हाँ।
आज से पचास साल पहले, चालीस साल पहले पॉसिबल नहीं था, आपके पास ऐसे पंचांग भी नहीं थे, तो आज आपका कंप्यूटर दो मिनट में कर सकता है।
बिल्कुल भी नहीं। हम्म, जी हाँ।
ए ए आई से आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं जो कि आपको आपकी जानकारी में नहीं, ए आई के पास जानकारी है।
हम्म, अब तो बहुत फैसिलिटीज है। जी हाँ। बिल्कुल।
ए आई के बारे में बहुत सारे लोग जानते होंगे। ए आई के पास आपसे अभी तो गूगल की हम बात कर रहे थे, गूगल के पास तो वही है जो गूगल में है, लेकिन ए आई के पास वो है जो पूरी दुनिया में है।
हम्म। जी।
पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ है गूगल की, तो गूगल की जानकारी इतनी है, तो आप मान लीजिए कि एआई की जानकारी पूरा विश्व है, तो वहाँ से वो कहीं से भी उसको एकत्रित करके ला रहा है।
हम्म। सही।
और जो नए डेवलपमेंट हो रहे हैं वो कह रहे हैं कि अगर किसी और प्लेनेट पे वो जानकारी है तो हम आपको एआई के थ्रू वो जानकारी तत्क्षण पहुँच पहुँचा सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो एआई जब ऐसा होगा तो कितना कमाल होगा।
बिल्कुल। अब जाते जाते सर एक मैसेज दे के जाइए कि ज्योतिष जो इच्छुक है, जिज्ञासु हैं ज्योतिष सीखने के, उन्हें किन बातों पर, मुख्य बातों पर फोकस करना चाहिए ताकि वो शुद्ध ज्योतिष सीख सकें और भ्रमित ना हो लोग उनके द्वारा।
देखिए, ज्योतिष एक बहुत ही वैदिक साइंस है और आप बड़े भाग्यशाली हैं कि अगर आप ज्योतिष सीख रहे हैं तो ये कोई, मैं ऐसा मानता हूँ कि आपका कोई पूर्व जन्म का पुण्य है कि आप फिर इस फील्ड में आए, क्योंकि अगर आप इंटेलिजेंट नहीं है तो इस फील्ड में नहीं आ सकते, तो आपको इंटेलिजेंट होना पड़ेगा।
जी हाँ। जी।
इसका मतलब ये आप कुछ किसी फील्ड में जा सकते थे, तो आपको बेसिक नॉलेज है, इंटेलिजेंस है। लेकिन ज्योतिष का उत्थान कीजिए, ये हमारे देश की विधा है, बड़ी गहरी विधा है, ऋषियों के, ऋषियों ने इसको संचित किया है। और इसमें ऐसा कुछ कीजिए कि दुनिया बोले वाह वाह भारत, वाह भारत, ऐसा कुछ हो, ऐसी कोई बात करें तब तो बात है।
क्या बात है सर। जी।
पेट भरना तो
जी।
वो तो चिड़िया भी भर लेती है, कुत्ता भी भर लेता है, <laughs> पेट भरना तो कोई कोई ख़ास बात नहीं है।
बिल्कुल। जी जी बिल्कुल, भगवान ने सबके लिए कुछ ना कुछ बनाया ही हुआ है। जी जी।
हाँ, लेकिन आपके मन नहीं भरा, आपकी आत्मा नहीं भरी, आपका परमात्मा आपसे राज़ी नहीं हुआ, तो कुछ करने का फ़ायदा नहीं।
हम्म। आज जो बातें हुई, चर्चा हुई भांबी सर से, काफ़ी जो हमारे एक क्वेश्चंस अटक जाते थे, बीच में हम रुक जाते थे, तो वो क्लियर हुए हैं। उम्मीद है कि आप सबकी भी कुछ जिज्ञासाएं शांत हुई होंगी। इस तरह जुड़े रहिएगा आगे। अभी सर ने जो बात की कि मैसेज दिया लास्ट में, फिर एक क्वेश्चन उभर के सामने आ गया है, उसको हम अगले एपिसोड में लेंगे। जुड़े रहिएगा हमारे साथ। धन्यवाद।